मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार. मैं आज दिन भर पंजाब में था और दिल्ली पहुंचने के बाद मेरा मन करता था कि आपसे भी कुछ समवात करूं। आज सुप्रीम कौट ने एक ऐसे महत्वपूर्ण मामले पर फैसला सुनाया है। जिसके पीशे सैंकडो वर्षों का एक दिर्ग कालिन इतिहास है। पूरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले की अदालत में हर रोज सुनवाई हो। जो हुई और आज मिलने आ चुका है। दसकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है। साथियों, पूरी दुनिया ये तो मानती ही है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्रिक देश है। आज दुनिया ने ये भी जान लिया है कि भारत का लोकतंत्र कितना जीवन्त है और कितना मजबूत है। फैसला आने के बाद जिस प्रकार हर वर्ग ने, हर समुदाई ने, हर पंध के लोगों ने, पूरे देश ने खुले दिल से इसे स्विकार किया है, वो भारत की पुरातन संस्कृती परंपराव और सद्भाव के भावना को प्रतिमिबित करता है. बाई और भेहनों, भारत जिसके लिए जाना जाता है, और हम इस बात का गर्व से उलेग भी करते हैं, विवीत तामे एकता, विवीत तामे एकता, आज यह मंत्र अपनी पुरुनता के साथ खिला हुआ नजर आता है, गर्व होता है, हजारों साल बाद भी किसी को विवीत तामे एकता, भारत के इस प्राण तत्व को समझना होगा, तो वो आज के एतियासिक देन का, आज की घटना का जरूर उलेक करेगा, और ये घटना इतियास के पन्नों से उठावी नहीं है, सबासो करोर देशवासी खुद आज एक नया इतियास रच रहे हैं, इतियास के अंदर एक नया स्वर्णिम पृष्ट जोड रहे हैं, साथियों, भारत की नयाय पालिका के इतियास में भी, आज का ये दिन एक स्वर्णिम अध्याय की तरह है, इस विशे पर सुनवाई के दवरान सुप्रीम कौट ने सब को सुना, बहुत धैरिय सुन सुना, और पुरे देश के लिए खुशी की बात है, कि फैसला सर्वसम्मती से आया, एक नागरी के नाते हम सब जानते हैं, परिवार में भी छोटा मसला सुलजाना हो तो कितनी दिक्कत होती है, ये कारिय सरल नहीं है, सुप्रीम कौट ने इस फैसले के पीछे द्रड इच्छा शक्ति के दर्शन कराए हैं, और इसलिए देश के न्याया धिश, न्याया लए और हमारी न्याई प्रणाली आज विशेश रुप से अभिनंदन के अधिकारी हैं, साथियों, आज नव नवंबर है, नव नवंबर ही वो तारिक थी, जब बरलीन की दिवार गीरी थी, दो विप्रित धाराओं ने एक जुठ होकर नया संकल्प लिया था, आज नव नवंबर को करतारपूर साहिप करिडोर की शुरुवात हुई है, इसमें भारत का भी सहयोग रहा है, पाकिस्तान का भी, आज अयोध्या पर फैसले के साथ ही, नव नवंबर की ये तारिक हमें साथ रहकर आगे बढ़ने की सीख भी दे रही है, आज के दिन का संदेश जोडने का है, जूडने का है, और मिलकर जीने का है, इस विशे को, इन सारी बातों को लेकर, कहीं भी, कभी भी, किसी के मन में कोई कटूता रही हो, तो आज उसे तिलांजली देने का भी दीन है, नए भारत में भाय, कटूता, नकारात्मक्ता का कोई स्थान नहीं होना चाहिए, साथियों, सर्वच्च न्यायले के आज के फैसले ने, देश को ये संदेश भी दिया है, कि कटीन से कटीन मसले का हल, सम्विधान के दाइरे में ही आता है, कानून के दाइरे में ही आता है, हमें इस फैसले से सीख लेनी चाहिए, कि बले ही कुछ समय लगे, लेकिन फिर भी धैरिये बना कर रखना ही सर्वोचीता है, हर परिस्तिति में भारत के सम्विधान, भारत की न्याईक प्रनाली, कि यह हमारी महान परंपरा, उस पर हमारा विश्वास अडिग रहे, यह भावत महत्वपून है, साथियों, सर्वोच अदालत का यह फैसला, हमारे लिए एक नया सवेरा लेकर के आया है, इस विवात का भलेई कई पीडियों पर असर पड़ा हो, लेकिन इस फैसले के बात हमें यह संकल्प करना होगा, कि अब नई पीड़ी, नए सरे से, न्यू इंडिया के निर्मान में जुटेगी, आईए, एक नई शुरुवात करते हैं, अब नए भारत का अंदिर्मान करते हैं, हमें अपना विश्वास और विकास इस बात से तै करना है, कि मेरे साथ चलने वाला कहीं पीछे तो नहीं छुट रहा, हमें सब को साथ लेकर, सब का विकास करते हुए, सब का विश्वास हासिल करते हुए, आगे ही आगे बढ़ते ही जाना है, साथियों, राम मंदिर के निर्मान का फैसला सुप्रिम कौट ने दे दिया है, अब देश के हर नागरिक पर राष्ट निर्मान की जबाबदारी और बढ़ गई है, इसके साथ ही एगनागरिक के तौर पर हम सभी के लिए देश की न्याईक प्रक्रिया का पानन करना, नियम काईदों का सम्मान करना, ये दाईत्व भी पहले से अधिक बढ़ गया है, अब समाज के नाते हर भारतिय को, अपने कर्तव्य, अपने दाईत्व को प्रात्विक्ता देते हुए काम करना हमारे लिए उजवल भविश्च के लिए बहुत अनिवार्या है, हमारे बीच का सवहार्थ, हमारी एक्ता, हमारी शान्ती, हमारा सद्भाव, हमारा सने, देश के विकास के लिए बहुत महत्पपून है, हमें भविश्ची और देखना है, भविश्च के भारत के लिए काम करते रहना है, भारत के सामने चुनोतियां और भी हैं, लक्ष और भी हैं, मंजीलें और भी हैं, हर भारतिय साथ मिलकर, साथ चलकर ही इन लक्षों को प्राप्त करेगा, मंजीलों तक पहुँचेगा, मैं फिर एक बार, आज नव नौंबर के इस महत्वपून दीन को याद करते हुए, आगे बढ़ने का संकल्प लेते हुए, आप सबको आने वाले त्योहारों की, कल ईद का बड़ा पवित्र त्योहार है, उसके लिए भी बहुत बहुत शुप कामनाई देता हुँ, धन्यवाद.